तो एनडीए के एजेंडा पे कौन चल रहा है? एनडीए के एजेंडा पे नीतीश कुमार चल रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के एजेंडा पे नीतीश कुमार चल रहे हैं।
उपेंद्र कुशवाहा कहे कि खरमास के बाद आरजेडी उनको निष्कासित करेगी।
मैं कहा कि उन मुखौटों का मैं क्या जवाब दूं? ये मुखौटे हैं पार्टी के, और उसके लिए देश घूमने की ज़रूरत नहीं है। वो दिल्ली में जाकर के आवेदन दे देंगे राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष के यहाँ, जिनके नेतृत्व में गठबंधन चल रहा है, वो काफ़ी पर्याप्त है। यात्रा शुरू होने से पहले ही मैंने कहा था कि बिहार में उनकी यात्रा का कोई औचित्य नहीं है। उन
बिहार में नीतीश कुमार के ऊपर मुखरता से बोलने वाले आरजेडी विधायक Sudhakar Singh हमारे साथ हैं। सुधाकर जी, जब भी आप बोलते हैं बिहार की सियासत तेज हो जाती है, राजनीति गर्म हो जाती है, और अब आपके बयानों से आहत होकर जदयू नेता उपेंद्र कुशवाहा ने आप पर कार्रवाई की मांग की है और कहा है कि आरजेडी के द्वारा खरमास के बाद यह शुभ काम किया जाएगा।
आप मीडिया के बंधु, मैं किसी को आहत करने के लिए बयान नहीं देता, मैं राजनीति के लिए भी बयान नहीं देता। मेरे तो बहुत साधारण सवाल है बिहार के 10 करोड़ किसानों को लेकर के कि मंडी कानून बना दिया जाए, जो महागठबंधन और राष्ट्रीय जनता दल का मूल एजेंडा था, जिस आंदोलनों में हमारे सभी नेता सक्रिय रूप से राज्य और देश में सहयोग करने का काम किया। वो आंदोलन जो 13 महीना दिल्ली में चला, जिसमें 700 किसानों ने शहादत देने का काम किया था। कोई व्यक्ति, कोई पार्टी और कोई गठबंधन तभी सक्रिय रूप से आगे बढ़ेगा जब वह किसानों के सवाल पे आगे बढ़ेगा। आज भी बिहार में नीतीश कुमार जी भाजपा के एजेंडा पे सरकार चला रहे हैं और किसानों के लिए मंडी कानून देने को तैयार नहीं। उससे भी बदतर आज स्थिति है कि पूरे बिहार में फर्टिलाइजर कहीं भी उपलब्ध नहीं है, किसान ठंड में मर रहा है, उसकी खेती खराब हो रही है, उसका उत्पादन घटेगा, जिसकी भरपाई बिहार की सरकार कभी नहीं करेगी। अब इस सवाल पर मैं मौन साध लेते हैं लोग, सत्तारूढ़ दल के लोग, मुख्यमंत्री तो आश्चर्य होता है, और अन्य संदर्भों में शब्दों के किए गए इस्तेमाल को लेकर के उग्र हो जाते हैं। यह आश्चर्य है कि यह उग्रता किसानों के पक्ष में क्यों नहीं आती। इसीलिए मैं उन लोगों का जवाब नहीं देता, जेडीयू के उन मुखौटों को जो अपने नेतृत्व से भय खा करके कोई सवाल मेरे से करते हैं।
लेकिन आपके इसी बयानों से, आपने जिस जिस शब्द का इस्तेमाल किया है मुख्यमंत्री के खिलाफ, उसके बाद आपको बीजेपी का एजेंट कहा जा रहा है।
जिन शब्दों का मैंने इस्तेमाल किया है वो राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा लंबे समय से इस्तेमाल किए जाने वाले शब्द रहे हैं। कोई नया शब्द नहीं इस्तेमाल किया है, कोई समय नया शब्द राजनीति में ईजाद नहीं किया हूँ। उस तमाम शब्द पहले ही से आपके मीडिया में के अखबार और टीवी चैनलों पर वो मिल जाएंगे आपको, जब आर्काइव से निकालिएगा।
यानी आप कह रहे हैं कि आप अपने पार्टी के गाइडलाइंस के तौर पे काम कर रहे हैं।
मैं पार्टी के उस सिद्धांतों के विपरीत जाके राजनीति करता ही नहीं। मेरी पार्टी द्वारा घोषित घोषणा पत्र और राष्ट्रीय कार्य समिति में पारित आर्थिक राजनीतिक प्रस्ताव से इतर मैं कोई भी शब्द का इस्तेमाल नहीं करता।
लेकिन आपके पार्टी के ही नेता और वर्तमान डिप्टी CM Tejashwi yadav ने यह कहा कि इस तरह के बयान जो दे रहे हैं वो बीजेपी के एजेंट हैं, एनडीए के लिए काम करते हैं।
आप उनके बयान का गलत अर्थ निकाल रहे हैं लोग। उनका बयान का एकदम साफ शब्दों में अर्थ था कि जो एनडीए के एजेंडा पर राज्य के भीतर सरकार चलाना चाहते हैं वह स्वीकार नहीं, उनको महागठबंधन के ही एजेंडा पे सरकार चलाना पड़ेगा। उसका अर्थ ये निकलता है, जिसका आप दूसरे तरीके से कुछ लोग अर्थ निकालते हैं तो दुर्भाग्य है।
आप जिस तरह नीतीश कुमार के ऊपर हमलावर हैं, लगातार मंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद बोलते रहे, तमाम सभाओं में तरह तरह के शब्द का इस्तेमाल करते हैं, आपको ये डर नहीं लग रहा कि आपको पार्टी से निकाल दिया जाएगा, आरजेडी आप पर कार्रवाई कर सकती है?
एक सवाल तो है ना भाई कि मैं मंत्री पद पर था तो भी वही कहा, मंत्री पद से हटने के बाद भी वही कहा, मंत्री बनने से पहले मैं विधायक था मैंने वही बात कहा, और उससे पहले जब मैं कुछ भी नहीं था, पार्टी का साधारण कार्यकर्ता था, तो मैंने वही कहा। तो आप लोगों को इस बात का प्रशंसा करना चाहिए कि मैं मूल रूप से जिन सवालों के साथ हूँ वो आज भी हूँ। ये हमारे चरित्र में दोहरापन नहीं है जो ज़्यादातर लोगों के देखने में आता है चरित्र में। तो क्या आप चाहते हैं कि दोहरा चरित्र वाले लोग राजनीति करें बिहार में?
नहीं, जिस तरह से आपके ट्वीट को रिट्वीट किया जा रहा है, फॉलो किया जा रहा है, जनता प्रमुखता से कमेंट कर रही है, तो प्रशंसा तो हो रही है आपकी, लेकिन आप मुख्यमंत्री के खिलाफ बोल रहे हैं तो पार्टी से कार्रवाई की डर नहीं सता रही आपको?
कहीं भी पूरे राजनीतिक तंत्र में आप किसी सरकारी ऑफिस में जाइएगा किसी काम को लेकर के, तो आप प्यून के पास जाते हैं कि उसके हेड के पास जाते हैं? प्यून के पास नहीं जाते हैं, हेड के पास जाते हैं। तो मेरे जो सवाल है बिहार की जनता का, तो राज्य के प्रमुख के ही पास न होगा कि हम नीचे जाकर बोलकर क्या करेंगे किसी के पास। हम मुख्यमंत्री सचिवालय में मुख्यमंत्री से जाकर बात रखेंगे कि हम जाके वहाँ के चपरासी से मिलके बात रखेंगे? जिसको कोई पावर नहीं है बेचारे को, उसके यहाँ जाके बात रख के क्या करेंगे? बात तो हम उसके पास ही रखेंगे ना जिसको पावर है बदलाव का।
लेकिन आपकी बातों को तो सुना नहीं जा रहा। नीतीश कुमार कहते हैं कि उनकी बातों का कोई अर्थ नहीं निकलता, लालू यादव फैसला करेंगे आपकी बयानों पर।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद जी के किए गए फैसले को ही मैं बोल रहा हूँ, उनके द्वारा लिए गए निर्णय को ही तो मैं याद दिला रहा हूँ। अब उनको नहीं समझ में आ पा रही है तो शायद उम्र का उन पर जो विपरीत प्रभाव पड़ा होगा उसका शायद जिसके चलते उनको नहीं समझ में आ रहा होगा। मैं तो बहुत सीधी बात कर रहा हूँ कि बिहार में मंडी कानून लागू करिए, धान गेहूं खरीद में मल्टीपल एजेंसी लागू करिए। ये कौन हम ऐसा शब्द बोल रहे हैं जो किसी को समझ में नहीं आएगा? ये तो आम आदमी के समझ में आने वाला है और शीर्ष पर बैठे हुए लोगों को क्यों नहीं समझ में आ रहा है? और यहाँ सीधे बोली कि हम नहीं करेंगे।
मंडी कानून
मैं तो हिंदी में बोल रहा हूँ, कोई दूसरी भाषा में वो जानना चाहते हैं तो बताएं, मुझे तो अंग्रेजी अंग्रेजी आती नहीं कि मैं अंग्रेजी में बात करूं इस बात को।
मंडी कानून के साथ साथ आप जिस शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं उससे लगता नहीं कि महागठबंधन में टूट हो सकती है, आरजेडी जदयू अलग अलग हो सकती है?
महागठबंधन में टूट क्यों होगी मेरे शब्दों को लेकर के? हम पार्टी जदयू के ले जदयू के लोग धमकी दे रहे हैं तो मैं क्या करूं?
जदयू के नेता ऐसा कह रहे हैं।
ये तो धमकी हुआ ना कि सवाल सत्ता से पूछने पर धमकी दिया जाए, ये तो बिहार की जनता के लिए तो ठीक बात नहीं है। बात तो ये है कि जो हम सवाल कर रहे हैं उसका समाधान करना चाहिए लोगों को मिल करके, सभी लोगों को।
एक सवाल है कि आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह, जो आपके पिता भी हैं, वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने राम मंदिर के ऊपर सवाल खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि विवादित जमीन पर राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और हम लोग हे राम वाले हैं, जय श्री राम वाले नहीं हैं। उनके इस बयान के बाद काफ़ी प्रतिक्रियाएं निकल कर आ रही है राजनीति में।
सवाल ज़मीन पर किए हैं वो, भगवान राम पे नहीं किए हैं और भगवान राम के बनने वाले मंदिर पर भी नहीं किए हैं, ज़मीन पर सवाल किए हैं। ज़मीन विवादित हो सकते हैं, ये तो सभी लोग जानते हैं बिहार में, देश में, राज्य भर में। वो विवाद का विषय भगवान राम नहीं ना है इसमें, ना विवाद का विषय मंदिर है। हम लोग भी चाहते हैं कि मंदिर बने, पहले भी लाखों मंदिर बने हैं, आगे भी लाखों मंदिर बनेंगे। और भगवान राम वो जो समाज को जोड़ने के रूप में, प्रतीक के रूप में हम थे, वो आज कुछ राजनीतिक दलों के द्वारा उनको समाज में घृणा और समाज को तोड़ने के रूप में, प्रतीक के रूप में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। हमारे भगवान, हमारा संस्कृति, हमारा धर्म कहता है वसुधैव कुटुम्बकम, इस वसुधा पर रहने वाले सभी लोग मेरे कुटुंब हैं, हमारे वो भगवान हैं। और आज भगवान को, भगवान राम को एक सीमित दायरे में बांधने का जो षड्यंत्र है उसके खिलाफ हम लोग हैं। हम लोग हे राम से जय श्री राम तक की जो सांस्कृतिक जो छीजन है उसको रोकने का हम प्रयास कर रहे हैं। हम सभी के भगवान, सभी के लिए कण-कण में, जन जन में बसने वाले भगवान राम की हम आराधना करते हैं।
गृह मंत्री अमित शाह बीजेपी नेता हैं, उनका कहना है कि 2024 के प्रथम महीने में राम मंदिर का निर्माण हो जाएगा। तो क्या लगता है बीजेपी राम मंदिर के नाम पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी?
अब तो वोट की दुकान तो चला ही रही है ना भगवान राम के नाम पर।
अन्यथा उसके लिए तो महंत हैं जो देखेंगे, भगवान राम जी के जो मंदिर बन रहे हैं उनके लिए महंत हैं, उसके लिए न्यास है, उन न्यास को देखना है कैसे काम होगा। देश की जनता करोड़ों लोगों ने नहीं, अरबों लोगों ने चंदा दिया, एक रुपये से लेकर के लाखों रुपए तक के चंदे दिए गए। वो कोई पार्टी के आधार पे चंदे थोड़े ना है, आस्था के आधार पे हैं। और मैं कहा ना कि आगे भी मंदिर बनेंगे ज़रूरत के हिसाब से, लोगों की बढ़ती हुई जनसंख्या के हिसाब से, लोगों की सुविधा के हिसाब से। ये हमारे मंदिरों के खिलाफ कोई नहीं है।
आपने कहा कि आप जनप्रतिनिधि हैं, एमएलए हैं, तो उनका हक है आपका कि मुख्यमंत्री से सवाल पूछे। तो एक सवाल ज़रूर बनता है क्योंकि मुख्यमंत्री समाधान यात्रा पर निकले हैं और जो स्थिति निकल सामने आ रही है, जो घटनाएँ देखने को मिल रही है कि नीतीश कुमार जनसभा नहीं कर रहे हैं, आम लोगों से नहीं मिल रहे हैं, बेतिया में मासूम बच्चों को बैठा कर रखा गया लेकिन नीतीश कुमार ने उनसे मुलाकात नहीं की, किस रूप में देखते हैं उनके समाधान यात्रा को?
जब यहाँ पे बिहार के चुने हुए 243 विधानसभा के सदस्य और 75 विधान परिषद के सदस्य और पार्टी के द्वारा चुने गए हुए जनप्रतिनिधि या उनके प्रतिनिधि जो हैं बैठे, उन्हीं से उनकी उनकी मुलाकात नहीं होती है, उन्हीं से उनकी सुनवाई नहीं होती है, तो बिहार की जनता का क्या सुनेंगे?
बीजेपी कह रही है कि यह फ्लॉप यात्रा है, तो क्या आप मानते हैं कि नीतीश कुमार की यात्रा फ्लॉप यात्रा है?
ये भारतीय जनता पार्टी ईर्ष्या में बोल रही है। ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग सत्रह सालों से जिंदाबाद जिंदाबाद करते रहते थे कंधे पर लेकर नीतीश कुमार को, आज क्यों भला बुरा कह रहे हैं समझ में नहीं आता हम लोग को।
भला बुरा तो आप भी कह रहे हैं नीतीश कुमार को।
मैं तो सत्रह सालों से उनको कह रहा हूँ, कोई मैं नया कह रहा हूँ क्या? मैं सत्ता का टॉफी लेकर के चुप तो नहीं हूँ ना।
तो
उनके विरोध मेरे विरोध में अंतर है। मैं शाश्वत विरोधी हूँ उनका, उनकी नीतियों का। और ये भारतीय जनता पार्टी के लोग सुविधा के हिसाब से विरोधी और समर्थक बनते रहते हैं, दोनों में अलग अलग है।
यानी कुछ भी हो आप नीतीश कुमार का विरोध करेंगे, अपने बयान पर अडिग रहेंगे।
उनको मेरे बयान को बंद करना है, मेरे विरोध को बंद करना है तो कृषि कानून को बना दें, बिहार में मल्टीपल एजेंसी डिक्लेयर कर दें प्रोक्योरमेंट में। हम ज़रूर उनकी वाह वाह तो नहीं कर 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 पाएंगे, लेकिन मैं मौन तो साध लूँगा।
नहीं, जब आपकी बातों का समाधान कर दिया जाएगा तो फिर वाह वाह क्यों नहीं? इसका मतलब कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी वैर है आपको?
वाह वाह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से ही बैर है, नीतीश कुमार से बैर नहीं है मेरी।
नहीं नहीं, मैंने मैंने ये सवाल नहीं कहा। हाँ। अगर आपने कहा कि मैं वाह वाह नहीं कहूँगा समाधान करने के बाद भी, तो इसका अर्थ तो यही निकलता है ना कि मुख्यमंत्री नहीं नीतीश कुमार से भी वैर है।
मैं ये कह रहा हूँ, मैंने कहा ये दर्जनों सवाल में से दो सवाल सुलझा देने से अगर मौन हो जाता हूँ तो उनके लिए भी तो आसान हो जाएगा। अभी तो बिहार की तेरह करोड़ चौदह करोड़ आबादी का बहुत सारा सवाल है। ये नौजवानों का रोजगार का सवाल है, बच्चों की पढ़ाई लिखाई का सवाल है, लोग यहाँ के इस राज्य की करोड़ों करोड़ लोगों को स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए, पढ़ने लिखने के लिए कई सवाल हैं। ऐसा नहीं है कि केवल दो सवाल हैं, लेकिन दो सवाल से भी मैं मौन साध सकता हूँ, आपके माध्यम से कह रहा हूँ।
जब आपने पढ़ाई लिखाई की बात की तो एक प्रश्न यह भी उठता है कि बीएसएससी के छात्रों के ऊपर लाठी चार्ज किया गया राजधानी पटना में, और नीतीश कुमार कह रहे हैं कि मुझे मालूम तक नहीं है कि ऐसी घटना घटी है।
उनसे बेहतर होता है कि उनसे इस सवाल को दोबारा वो वीडियो दिखा करके दिखाते तो शायद उसका जवाब वो ठीक से ठीक ढंग से देते और उसका जवाब वही दे पाएंगे कि क्यों नहीं उनको पता चलता है कि राज्य की पटना की राजधानी में लोगों के साथ क्या-क्या हो रहे हैं।
आप किस रूप में देख रहे हैं, क्या यह सही हुआ छात्रों के साथ?
बहुत ही अन्याय है। किसी के भी लोकतांत्रिक तरीके से मांगे गए अधिकार को लेकर के उसकी बात को सुनना चाहिए और उनको दंड नहीं देना चाहिए, लाठी डंडे से तो नहीं पिटाई करनी चाहिए।
आप मानते हैं कि तीनों पाली की परीक्षाएं रद्द हो जानी चाहिए बीएसएससी के?
मैं सबसे पहले मांग करने वाले लोगों में से था कि ये जो इस तरह से पेपर लीक हो रहे हैं, विश्वसनीयता ख़त्म है, जो उसको उस संस्था को जो चला रहे हैं उनको हटाइए, सबको हटा के उनको कड़ा दंड दीजिए और फिर नए तरीके से परीक्षा संचालन करिए।
अंतिम सवाल रहेगा, नीतीश कुमार के नीतियों का विरोध करते ही हैं, तो उन्होंने जो फैसला लिया है कि बिहार के लिए वो जेट इंजन वाला प्लेन और हेलीकॉप्टर खरीदेंगे, तो इस फैसला को किस रूप में देखते हैं?
मेरे बयान पहले भी इस पर विस्तृत रूप से बयान है, आप दोहरा रहे हैं इस बयान को कि साढ़े तीन सौ करोड़ की जगह पच्चीस तीस करोड़ के विमान काफ़ी होते हैं चलने के लिए इस गरीब राज्य में। ये अमीरों वाली शौक नहीं फाड़ने की ज़रूरत है गरीब राज्य के भीतर।
जी, तो देखिए हमारे साथ Sudhakar Singh हैं, पूर्व कृषि मंत्री बिहार के, वर्तमान आरजेडी विधायक, और मुखरता से नीतीश कुमार के ऊपर वो बोलते आ रहे हैं। इन्होंने यह जो घटना घटी है, यह घटना कैबिनेट मीटिंग से स्टार्ट हुई, जब नीतीश कुमार के सामने इन्होंने सवाल जवाब किया, उसके बाद मंत्री पद से इन्होंने इस्तीफा भी दे दिया। उसके बाद लगातार जो है इनका बयान आते रहता है नीतीश कुमार के ऊपर, नीतीश कुमार की नीतियों के ऊपर, और अब इन्हीं से आहत होकर, इनके इस रवैये से आहत होकर जदयू ने कार्रवाई की मांग कही है। जदयू ने कहा है कि खरमास के बाद आरजेडी यह शुभ काम करेगी। इसी के ऊपर तमाम सवाल थे जिनका जवाब बहुत ही सरल भाषा में दिया है Sudhakar Singh ने। आपने सुना क्या कुछ कहना है Sudhakar Singh का। विश्वजीत आनंद, फर्स्ट बिहार, पटना।